जागे सवेरे किरनों के चहरे हसते हसाते चले दिल के रादे बादे ने बाते किस्मत बनाते चले जाना है जाना सितारों के पार दुनिया को देना है इल्म और प्यार आसान है हर इम्तहान हिम्मत अगर साथ है हर रास्ता मन्जिल बने हाथों में जो हाथ है परचम बतन का हूचा हो रोशन हो इसका नाम हम जो कदम बढ़ाएं आए बतन के टाँ मैं अकीला ही चला था जानिबे मन्जिल मगर हम सफर मिलते गए कारवा बनता गया नाजरीन पॉपॉलर नियूस के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम रोशन पाकिस्तान मैं आपकी होस्ट जूबिया शफीक नाजरीन रोशन पाकिस्तान सिर्फ एक प्रोग्राम नहीं है बलके रोशन पाकिस्तान उस खौब का नाम है जो गड़ी दूप में एक मजदूर बाप सारा दिन महनत करने के बाद अपने बच्चों के मस्तक्बिल का देखता है ये वो खाब है जो एक गरीब मा लोगों के घरों में काम करने के बाद चंद रुपों के इवज अपने बच्चों की बहतर तालीम का देखती है रोशन पाकिस्तान उस महनत का नाम है जो एक गरीब तालेबल मा अपनी फीस को जबाँ करवाने के लिए पार्ट टाइम की सूरत में किसी दुकान किसी प्लाजे या फिर किसी होटेल में करता है बिल्कुल रोशन पाकिस्तान वो उमीद है जो हर बुड़ा माबाप अपने बच्चों से उनके बहतर मस्तक्बिल की रखता है और वैसे भी कहते हैं कि उमीद आप जिस कदर अच्छी रखोगे आपको उसका आउटपुट आपको उसका रिजल्ट उतना ही अच्छा मिलेगा जी बिल्कुल रोशन पाकिस्तान वो सफर है जिसके हर मोड पर एक नए कड़ी हमारे साथ जुड़ती जा रही है जिसके हर मोड पर एक नए हमसफर हमारे साथ मिलते जा रहे हैं तो आज हमारे रोशन पाकिस्तान में हमारे साथ दे रहा है अलाइट स्कूल हम इस वक्त अलाइट स्कूल मिस्टरी शा केमपस में मुझूद हैं चलते हैं हम स्कूल के अंदर करते हैं मजीद गुपतगू दिखाते हैं आपको मजीद के बच्चों में कौन सी स्पेशालिटी है स्कूल में इस स्कूल के अमले में कौन सी खासूसियात है यहां के उसाध्जा कैसे हैं यहां के प्रिंसिपल का क्या रोल है उनके उसाध्जा क साथ अपने स्टूडन्ट के साथ क्या रवया है यह सब कुछ जाने के लिए चलते हैं स्कूल के अंदर ह् ए् зв झाल डांते हैं स् एक रवया है यह स्तूल्स आत है यह सेथ़ कर्णत्य सक्त्दा है यहimon дос Eh यहाँ है सैनल्स निह ग्रत बेलैंर शेल को जाने कीस्ट कुछ जो कर दो हैंस्त्य स्टूल जाने कीक्षा इरश बता हैं प्रेप क्लास में प्रेप क्लास में मुझूद है और हमारे साथ एक क्यूट सी बच्ची घड़ी हैं तो हम इनसे करते हैं कुछ कॉस्चिन क्या नाम है आपका माइनम इस मुसकान अच्छा मुसकान आप किस क्लास में हो प्रेप क्लिप आपके फेवरिट टीचर कौन है सब फेवरिट हैं नहीं कोई एक टीचर मिसिक्रा क्यों अच्छी लगती है कि अच्छा पढ़ाती है मारती नहीं है कुछ सुनाओ के हमें क्या पाकिस्तान हमारा है, हमको जान से प्यारा है, हो जाए इस पेकुलबान, देश हमारा पाकिस्तान, जेलम रावी ओजरा, इनसे दर्द की ओजरा, इनके फोजी ओरा, इसके मुआफिस हो निगरा, अर्जाम उन्ची इसकी शा, देश हमारा पाकिस्तान, वेरी गुड, क्लेपिंग कर दें शाथी दियुक्त और कॉन सुनाएगा अमे असलाम लेकुम वालाइकुम असलाम क्या नाम है आपका माइनिम इस दाओड अचा दाओड मुझे ये बताएं मामा सादा अची लगती हैं पापा मामा क्यों मामा क्यों ची लगती है वह में खाना पका के देती है अच्छा अच्छा मुझे के बताएं आप क्या सुनाएंगे पॉइंट I am a little tea pot short and tot here is my handle here is my spout when I get all steam up hear me shout tip me over and power me out very good clapting and who will hear us? Assalamualaikum Assalamualaikum What is your name? My name is Fares Fares Fares, tell me what subject you like English very good What will you hear? Point hear me hear me There will be that क्या नाम है आपको अब्दुरह्मान क्या सुनों गया मैं अपने देश के मोस्तामचा गर्मी सर्जी जाबार गर्मी में है सुरत की दुख कमला है फुलो कारू सार्जी में है कोई काम पे हुआ प्रान याम से रांपे और जब आएं की जा दुआ हुड़े यावा बाद इसके आएं वा एक बारो रख मजार्दुरह्मान क्या नाम है अच्छा अर्वा मुझे बताएं कौन सा सब्जेक्ट सबसे अच्छा लगता है उर्दू का उर्दू अच्छा लगता है तो अच्छा मुझे हुआ है क्षाट्व को था उसर्ड़ को उसरा मुझे हैं छोगता है you can get me shot इस वक्त में प्ले ग्रूप क्लास के बाहर खड़ी हैं और यगीन माने यहां आकर मुझे अपने बच्पन की याद आ गई तो चलते हैं क्लास के अंदर और मजीद बच्पन के यादे ताज़ा करते हैं पाकिस्तान जी नाजरीन हमारे साथ प्ले ग्रूप क्लास की एक ननी सी परी मुझूद हैं चलें उनसे कुछ पातशेत करते हैं असलाम लीकों वालेकुम असलाम क्या नाम है आपका? दुआ सर्फ दुआ क्या सुनाओगी हमें? बाबा बाबा सुनाएं बाबा बाबा बलाशीब है यू एनेवल यसर यसर थडी बैग फुल बान फोड़ अ मास्टर बान फोल डी लेम बान फोड़ अ लिक्टर वाई फुल इस डाब डी लेम वेरी गूड ट्लेपिंग नाजरीन हम कुछ और बच्चों से बात करते हैं और उन से सुनते हैं कि वो क्या सुनाना चाहते हैं क्या नाम है आपका? फात्मा फात्मा क्या सुनाओगे हमें? दो भी आया, दो भी आया कितने कप्रेला आया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात, आत, नूँ, दास, और बार रेरी गूड ट्लेपिंग और कौन हमें सुनाएगा पॉएम? असलाम निकूँ अबाल निकूँ असलाम क्या नाम है आपका? आमना आमना कौन ची क्लास में हो? प्रेवल क्लास में क्या सुनाओंगे हमें? वान, तू, पकल, माईशू, त्री, फोर, नोक, एदा दोर, फाइज, शिक्स, पिकप स्टिक, सेवन, एत, लेडम स्टे, नाइन, तैन, नाइन, तैन, बिक फ्रेट हैं वेरी गूड, क्लैपिंग, और को नमी सुनाएगा पॉन, आप साम नीक, क्या नाम है आपका? इमान, क्या सुनाओंगे हमें? क्लैपिंग, बहुत अच्छे, और को नमी सुनाएगा पॉन, आप साम नीक, क्या नाम है आपका? अबरी पातिमा, ओके, अमबर हमें क्या सुनाओंगे हमें अच्छे का बच्छा, अंदे से निकला, पानी में पिचला, अबू ने बगला, बाइगों ने काता, अमी ने पकाया, हम पकाया, बोल जाया, वेरी गूड, क्लैपिंग हो जाए अमबर के लिए नाजरीन आईए थे हमारे नने नने फरिष्टे, हमारे छोटी छोटे बच्छे जो हमें पॉइम सुना रहे थे, हम नेक्स क्लास में चलते हैं और चलके करते हैं बच्छों से मजीद बात चीज़, तो चलते हैं लुड, तो चलते हैं माशाला नाजरीन इस वक्त हम नर्सरी क्लास में मुझूद हैं यह साथ बहुत इनोसेंट बच्छे मुझूद हैं, हम इनसे करते हैं बात चीज़, इनसे सुनते हैं पॉइम और वो सब चीज़ें जो वो सुनाना चाहते हैं असलाम लीकूम वालेकुम अल्ला कैसे हैं आप सब? जीज़ा अच्छा, पॉइम कोई हमें सुनाएगा असलाम लीकू वालेकुम असलाम क्या नाम है आपका? आमना अच्छा, आमना क्या सुनाओंगे हमें चैक एंजिल वेंट अब ताहिल टूफच अपेल वाटर चैक फेल दाउन रॉकस ताहन जीज़ा जीज़ा नाम आपका आपका वेरी गूड़ टेपिंग कर दे और कोण हमें सुनाएगा आजो क्या नाम है? अभी रडी अभी क्या सुनाओंगे हमें? सुनाए ब्लीटर वेंटर पासाथ वेरी गूड़ टेपिंग और हमें कॉन सुनाएगा पॉइंग क्या नाम है आपका? अभान सुनाओंगे अच्छा क्या सुनाओंगे आप हमें? लिटर मिस मॉफी सेट ओनाटर वे इटिंग अगास एंड विड वेलंगे माःफेंड़ा वू सर्थान प्राटर वेंड़ मॉफीत अगें वेरी गूड़ घंपिंग क्या नाम है? हड्रेम क्या सुनाओंगे हमे आहे अअव है याँ थंदार आहे अव थंदार ओंदार ओंदार प्षूंग , प्र德 मविआ आंडोउ , प्रे आंडोज , homeless प्रणॹ है यहीं। सबन सब्सकर रे खाय। वहलु। क्या नाम सब्सक्थ ? तंडॉय। अाइस्या मैं ठ्रीष्या॥ मैं इन जम्सकर शुट तंय व। एटंडा जंडा पानी हम भी गए, आप भी गए, हम सब भी गए सब भी गए, clapping नाजीन ये मारे सां नर्स्री क्लास मुझूद थी और नर्स्री क्लास में बहुत इनोसेंट बच्चे मुझूद थे जिनसे हम सुन रहे थे पॉइम्स हम चलते हैं मजीद नेक्स्ट क्लास में और करते हैं उनसे मजीद गुफ्तबू असलाम लेकूं वालेकूं असलाम क्या नाम है आपका यान क्या सुनाओंगे हमें सुनाएं जालेही कशफ तुचा पिछ मालेही है सुन जमियों के सालेही जिसे चाहा तर पे बूला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया ये बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है बला लुला मालेही जिसे चाहा तर पे बिटा लिया जिसे चाहा अपना बना लिया ये बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है बला लुला मालेही जाक अल्ला माशाला जाक अल्ला असलाम लेकुम क्या नाम है आपका मुईस अच्छा मुईस क्या सुनाओंगे हमें नात आओज बिल्लाह मिन श्याइतान रजीम बिसमिल्ला मान रहिम लब पर नातें पाक का नगमा कल भी था और आज़ भी है मेरे नभी से मेरा रिष्यका कल भी था और आज़ भी है पस्त वो कैसे हो सकता है जिसको हक में बुलंद किया दोनों जहां में उनका चड़ चा कल भी था और आज़ भी है फिकर नहीं है हमको कुछ भी दुख की दूप करी तो क्या दिन पे मर मिटने का जजबा कल भी था और आज़ भी है और किसी जानिब क्यों जाएं और किसी को क्यों देखें अपना सब कुछ गुमबद खज़रा कल भी था और आज़ भी है जिदा कल भी है और आपको चोटे चोटे बच्चे नात सुना रहे हैं तलावत सुना रहे हैं माशाला कुरान पाक की तलावत कर रहे हैं कल में सुना रहे हैं आपको यह हमारा कल्चर है यह असल हमारी तहजीब है जो कि आप यहां पर देख रहे हैं कि छोटे चोटे चोटे बच्चे किस से रिप्रिजेंट कर रहे हैं इनको और कुछ बच्चों से बात करते हैं उनसे पूछते हैं कि वो क्या बताते हैं असलाम लेकूं क्या नाम है आपका आईमूर अच्छा मुझे ये बताएं पाकिस्तान के फांडर कौन है काईद आजम क्लैपिंग माशालाख आप इदर आओ आपका नाम क्या है हरीम ये बताएं कि पाकिस्तान के फ्लैग में किते कलर हैं कौन कौन से वाइट और ग्रीन वैरी गूड स्टेंडर में और आपने फर्स्टेंडर के बच्चों का ओंफिडन्स चेक किया कि वह तरीके से आप से बात जायुक्त है। आप बहाहरे थे हम मजीद चलते हैं आगे बढ़ते हैं और कुछ श्ट्ड़णस से बात करते हैं कुछ चोटे-चोटे बच्चों से कुछ बड़े बच्चों से बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि स्कूल के बारे में वो क्या कहते हैं तालीम के बारे में वो क्या कहते हैं खुदी है ताखे बिशा ला इलाहा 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 इलाह कहते हैं से नमक्दा है जहां ला इलह है ला इललाँ लाइलाह इलैलाह लाइलाह लाइलाह नाजरीन इस वक्त हम 7th क्लास में मुझूद हैं यह हमारे साथ कुछ स्टूड़ेंट मुझूद हैं हम चलते हैं इसे करते हैं उस्ट सवालाइं असलामीं को अब अलेक्म असलाम क्या नाम है अपका ? रिदा शाहिद रिदा मुझे बताएं कि आप इस्कूल में कितना टाइम हो गया? 4 years 4 years होगया है कॉन सीजी सबसे अच्छी लगती हा? teacher, staff, paph prophan और और अपकी best friend? Kaorem Fatma माशाला खीक होगया subject कॉन साबसे अच्छा ल यहुए? science and arts बाडी का सबसे बिग आरगन को अंसा है वेरी गुड़ ट्लैपिंग कर दे एक लिए हमारे साथ और स्टुडेंट भी पोजूद है हम उनसे पूचेंगे असलाम लिखो वालाइकुम असलाम क्या नाम है आपका? मावर भडो की एजट करनी चाहिए और चोटों से प्यार करना चाहिए क्लैपिंग कर दे एक दफ़ा असलाम लेकुम असलाम क्या नाम है आपका? करымиफात्मा अचागरमफाद्मा ये बताएं और एक अच्छा इंसान होने के लिए प्या ज़रूरा है अच्छा इंसान ऐने के लिए सच बोलना बहुत ज़रूरी है उसके बाद आपको किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए किसी से जूड़नी बोलना चाहिए और किसी की बैकबाइटिंग भी करनी चाहिए हमें जुझे अपने से बात बना के हमें नहीं बोले चाहिए रई गुड़ाइब नासीन आप मेसेच ए और अच्छा मेसेज ए और स्टूड़न्ट जो होते हैं है और स्टूड़न्ट जो लोग हैं जो बिल्फूल स्ट्रेट अवे बात कर देते हैं के दिल में कोई ऐसी बात नी होती जो छुपी ठकी हो हमारे साथ और स्टूडेंट मुझूद हैं उनसे करते हैं मज़ीद सवाला आज जी असलामने को वालेकुम असलाम क्या नाम है आपका जुनेट अच्छा जुनेट आपका फेवरिट सब्जेक्ट साइन्स अच्छा क्या नाम है आपका मौमाद शाफी अच्छा मुझे ये बताएं रेस्पेरेशन क्या होती है रेस्पेरेशन इस वक्त हम वजूद थे सेवंध स्टेंडर में सेवंध स्टेंडर के बच्चों की आपने बातचीत सुनी इनकी तियारी सुनी के इनको साइंस सब्जेक्ट लोग हैं जो आने वाले वक्त के न्यूटन हैं जो आने वाले वक्त के आइंस्टाइन हैं और जो आने वाले वक्त के बेहतरीन और आपको पापुलर चेहरे निजर आएंगे तो जलती हैं अगले क्लास में और करते हैं मजीद बातचीत नाजरीन हम में यहां पे एक टीचर दिखाई दे रही हैं हम करते हैं इनसे कुछ बात चीप असलामिक बालिक मस्लाम मैं कैसी यहां हूँ मैं ठीक आप बताएं हूँ अच्छा मैं यहां बताएं कि आपका नाम सबस्पेश पहले हैं आईशा आप यहां कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाएं यहां पर साइन्स टीचर हूँ आपको किता टायम हो गया इस स्कूल जाएं तो इससे पहले आप किसी और स्कूल में थी यहां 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 फिर्स्ट एक्स स्टाफ भी है और बच्चे भी बहुँ जादा लearnik मतलब सीखते हैं तो आप एक मैं टीचर से अगर पूछ हूं के बच्छेपन में आप कैसी स्टूडंटी जैसे अब आप बच्चों को पढ़ाती है तब के स्टूडंट में आपके स्टूडंट में आपके करने लगे हैं और उनको हमसे जादा इंफोमेशन होती है इस चीज के बारे में तो हम जब थे तो हमारे पास तो इंटरनेट और इसा की सूलियात नहीं थी जिसकी वज़ा से हम लोग थोड़े डाउन थे इस लाए और पे अगर आप से पूचा दे के स्टूडंट और करते हैं और जहां पर स्टूड़े की ज़रोत है वहाँ पर स्टूड़े करते हैं जी थैंक यू नाज़ीन हम यहाँ साइंस टीचर के साथ मजूद थे आपको उनकी गुफटबू सुनाईं आपको उनसे पता चला के स्टूड़ेंट और टीचर के दरम्यान जी नाज़ीन हो और साथ एक और टीचर मुझूद हैं मिनसे करते हैं कुछ गुफटबू असलाम लेको अलेको मैं सबसे पहले आपका नाम मिस्टाजिया अफेश मिस आप हमें यह बताएं कि आप कैसी है आलागा शुकर पाइन अल्हम्दोलिल्ला अच्छा यह बताएं कि स्टूड़न्ट को कोई एक मैसेज आप देना चाहें बच्चों के लिए ताले बल्मों के लिए अधर स्टूड़न्ट जो आपको अधर स्कूल से स्टूड़न्ट नेके हैं उनके लिए को एक मैसेज को आप मैसेज क्या देना चाहें मैसेज मेरा सब स्कूल के बच्चों क कभी भी नी होगा याद करेंगे आपकी स्पेलिंग की गलती निकलेगी आपकी इमला की गलती निकलेगी तब ही आगे बढ़ोगे आज का काम आज कल पे कभी भी नी छोड़ रहा है और मैं मुझे ये बताएं कि आप अगर स्कूल को कोई एक मैसेज देना चाहे कोई बात स्क उने के हवाले से तो वह बात क्या हो भी ये हमारे स्कूल में जैसे हमें कहा जाता है कि बच्चों को जब पढ़ाना है तो उसके किरेक्टरू बना कर फिर बच्छों को समझा याजा है वह B maneuver! जब समझाते हैं तो उसके क्रेक्टर बना लिये जाते हैं तब बच्चों को ज्यादा अच्छे से याद होता है और उसको भुक्स नहीं खोलनी पड़ती ऐसे बाकी स्कूलों में भी ऐसी किया जाए तो मेरे ख्याल में बच्छों बे ज्यादा बोज नी होगा और वो बड़ को को एक मैसिज देना जाए कि बास जगह पे हम लेखते हैं कि पेरेंट अज्यादा अच्छ नहीं होती है पेरेंट जब बच्चे जाती है तो इतना ज़्यादा फोक्स नहीं पर रहे होते वो भी जो है ना उसा टीचर पे उतर रहा होता है कि टीचर यह भी करवा कर बेज करेंदे अगर का मोहौश पर की फौ्री propose नहीं जाएज दिए होगा ना बच्चों को टाइम नहीं पर उछ दिया जाएगा이면 को अगर मा अपने एक्टिविटी में एक्ड़श पर जाना है आज है आज हमने वहां जाना है बच्चे नहीं पाड़ सकते बच्चों प्रपर तो अपनी बात से बात कहां तक इन्सान को फुछा देती है। चलते हैं मजीद नेक्स्ट क्लासेज में नेक्स्ट टीचर्स के पास प्रिंसिपल के पास और करते हैं उनसे मजीद गुपतुकूप जागे सवेरे किर्णों के चहरे हसते हसाते चले दिल के इयादे बाधे मी भाते किस्मत बनाते चले जाना है जाना सितारों के पार दुनिया को देना है इल्म और प्यार जाना है जाना सितारों के पार दुनिया को देना है इल्म और प्यार आसान है हर इंतिहां हिम्मत अगर साथ है हर रास्ता मंजिल बने हातों में जो हात है जम जम बतन का फूंचा हो रोशन हो इसका नाम हम जो कदम बढ़ाएं आएं वतन के का जाना है जाना सितारों के पार दुनिया को देना है इल्म और प्यार जाना है जाना सितारों के पार दुनिया को देना है इल्म और प्यार जाना है जाना सितारों के पार दुनिया को देना है इल्म और प्यार जी नाजरीन, इस वक्त हम अलाइट स्कूल के पने cities के अपिस के बाहर मगूद है. हम चलती हैं तर बॉहं दो सुल ए Our focus में हम wedding. दो दो सुल खोजाने हैं, तो चलते हैं. जी, नाजरीन, इस वक्त हम मिसree Coming school में से उप्रिगों Isray Jab did. तो अब बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीम्ती टाइम हमें दिया अपको इस स्कूल में कितना टाइम हो गया है और आप प्रिंसिपल की फील्ड में आया तो आपका अपना ये इरादा था या किसी ने आपको कन्विंस किया इसके मेरी बिलकुल जो तालीम भी है अपना इरादा था बेकल और मेरी इमनी ख्वाइश थी कि मैसी फील्ड में आगे चल दूए मतलब एक बच्चा होता है ना चोटा जब हम छोटे होते हैं तो इस ताइम सब की यही खाहिश होती है मैंने इने चीचर बनने लेकिन जब हम 10th standard में आते हैं तो थोड़ा सा चे तो एक टाइम लेकिन ऐसा आज़ाता है जब आपकर आप आप सही करना है तो रहे हैं तो आप यहाँ पे अपर इस अपर आप एस तरीके से एक अच्छा इदारा चलाने के लिए प्रिंसिपल को जो है वो स्ट्रॉंग होना जरूरी है कौन सी चीजे हैं कि जो एक अच्छा अगर एक हेड़ भी है तो उसके लिए एक तीम का होना बहुत दूरियस के साथ जिसको उसको उसको बहुत अच्छा बनाना होते है अगर आप तालीम की जहां तक बात करते हैं तो हम मैं अकसर यह कुश्चिन भी करती होती हूं प्रूर भी के देख दोड में लगे हूँ चाहते हैं और बच्चे जो है उसका घ्रेड अच्छा हो वह इंग्लिश जादा से जादा बोलता हूँ वह क्या बोल्डा उसे नहीं पता उस सिस्टम में जो है ना वह बच्चा डिप्रेशन में भी आ जाता है हम बहुत सारे ऐसे क इस तरीके से थालीम दी जाए बच्चों को किस तरीके से तालीम दी जाएं बच्चे उस दोड में ना लगे आपके बाद ठीक है के वाकि हमारे ग्रेडिंग सिस्टम बारेंश बारेंश ब्रेड्स को लेंगे लेकिन अगर यह कहाज है कि आख्सफोर्ड को हम गल्प ही कह सकते हैं देखें किताबे वह हमें इन्फरमिशन परवाइट करती है वह कोई भी हो और अगर अगर ऑक्सफोर्ड नहीं होगा तो उसकी जगह को यह होगा असल चीज है ट्रेनिंग कि उस चीज को पढ़ाना कैसे डिलिवर कैसे करना है बच्छों तक क्योंकि बुक्स की शकल में आपको इस इन्फरमिशन आगी है उसको आपने डिलिवर करना है और जही बात है पेरेंट्स को भी थोड़ा सा इस चीज पर अडर यह है कि हमारे सुसाइटी में अकसर टीचर्स के लिए बड़ी कॉंफरेंसे रखी जाती हैं वर्क्शॉप्स रखी जाता है तो मेरे ख्याल से तो पेरेंट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा वर्क्शॉप्स होनी चाहिए जिसमें हम उनको डिफरेंट वेस तिखाएं सब कुछ हम टीचर्स को तो सिखा देते हैं लेकिन जाही बात है टीचर्स तो बच्चों तक अन्वेर कर सकती हैं पेरेंट्स त को भी इस तरह की कॉन्फरेंश और वर्क्शोप पेरेंट्स के लिए रखनी चाहिए ताके वो पने कड़ी कलम को पेरेंट्स को बता सके कि आप तो हो नहीं चीज करवाली किस तो उससे बच्चों के ग्रेड्स भी जो है वो बहतर हो जाएंगे पेरेंट्स के लिए असानी प्राइवेट करते हैं तो फीसे इतनी ज़ादा कि पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते हैं और हर और हर डूसरी गड़ी में जाते है और एक प्राइवेट स्टर खुले होता है लेकिन फिर भी हमारे इतने स्टूडन्ट जो है वो बाहर होते हैं वो स्कूल में नहीं आसकत पेरंट्स फीसे फोड ही नहीं कर सकते तो यह फीसे जो भढ़ रही हैं भढ़ती हो फीसे हैं इसका आप किस चीज को ब्लेम करते हैं और गॉर्मेंट और प्राइवेट सेक्टर में यह जो दुहरा निजाम है यह कैसे ठीक हो सकता है देखें इसमें अगर हम बिये कह देए कि डेपनिली गॉर्मेंट का तो रोल है अगर वो गॉर्मेंट लेवल पे ही इतना सब कुछ प्रवाइट कर दें जो प्राइवेट सेक्टर में देखी जाती हैं तो मेरे हैल से लोग उसको अप्रोच पी ज्यादा करेंगे और जो जो प्राइवेट कर रहे हैं तो अपने बचों को वहां पर दाफिल कर वाएएंगे मेशक बहुत ज्यादा हाई लेवल पर ना दें लेकिन कुछ उसका हिस्सा जो है वहां पर इंटर्ड्यूस कर वा सकते हैं गॉर्मेंट के पास बहुत से स्रीय हैं एक एक फार्ड वगड और॑र्मेंट के आगे प्रीस्त कि उसक्ति उसके पेश करीच पर लेसे आपने थाला देनी जाएंगे के एक चाहिये हुआ कि अब्सरों को उसक् sık पर दोनीशे में पर ऑपने स्कूल जाया किरे में इच मैले कर वह इंच एक तियार कर रहे हैं कि और भुझासा जिए आप यही कहना चाहँगी कि आपको एक स्कूल, एक टीम और यह अच्छे टीमkovक बगळर काम नहीं कर सकता और उस टीम वर्क में आपके कैस्तोडियन स्टाफ भी आ जाते हैं जिसमें आपई आयाजी और केटीम यह सब लोग ही एक टीम की तरह हैं मैं यही सजेस्ट करूंगी कि हमें एक टीम की तरह काम करना चाहिए ना कि अगर हम एक जगा पे बैठ गए तो हम ओर्डर्स दें बलके हम मिल के काम करें तो अगर प्रिंसिपल्स भी स्कूल के और साथ-साथ के साथ मिल के काम करें तो इसमें बहुत जड़ा अच्छी जो है वो आपकी वर्किंग और स्कूल के इंवार्मेंट में बेहतरी आएगी क्योंके जाही बात है पर अगर टीचर्स यहाँ पे तो आप टीचर्स के लिए एक रोल मॉडल है तो अगर आप उनके अपने बहेवियर से और अपने आपिट्यूट से ही आप जो है उनसे काम करवा सकते हैं कि जितना अच्छा आप प्र प्रफेशनल लाइफ को किस तरीके से मैनेज करती हैं मतलब एक सक्सेस्फुल लेडी जो है वो यह दोनों चीजों को किस तरीके से बराबरी से लेकर चलती है हाँ जी यह मुश्किल जरूर है लेकर ना मुमकिन नहीं है और जब आपके सर पे आपकी मदर हो और आपके कोपरेटिव हस्बंड हो तो फिर आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है मरे हाल से आप उन तोनों की मदद से और अगर मेरी बात लीजए तो मैं मेरी मदर बहुत भरी जो है मेरे हस्बंड भी मुझे काफी सपोर्ट करते हैं तो उनकी मदद से ही मैं आज यहां तक पहुंची हूँ और इन्शालल अलागे भी इस तरह से मामदाद चलते रहे मैं हर इंसान में बच्चा चुपा हुआ होता है माशालल जब आप छोटी थी तो आप किस तरह का बच्चा थी शरार्ती थी या बस खामोश रहती थी नहीं मैं बहुत ज़दे शरार्ती नहीं थी बलके मैं पड़ी जिजर्व सी एक स्टूरेंट थी अकर स्कूल की बात की जाए शरार्ती तो एक इंटियोंट श्रूरेंट थी बड़ थोड़ी जिजर्व थी थोड़ी शाय आप कह सकते हैं मैं इस किस्कूल की जो है वह स्टूडेंट थी स्टड़ी के साथ साथ, exact rocky activity को ड्रूरी आप डेखती हैं कि बच्चे लिए एक्स्रा केलिएटिविटी जो हैं वो किस हद तक जरूरी हैं हाँ, जी यह बहुत एहम हैं, अगर हम स्कूल के मामरे में देखें देखें, कताबे तो बच्चा घर में भी पर सकता है, इंफरमेशन दे सकता है, लेकिन ये है कि एक्स्ट्रा करिकुलर अक्टिविटीज इसलिए ज़रूरी है कि एक तो बच्चे में उससे कॉंफिडेंस बहुत ज्यादा आता है, और वो होना, एक बच्चा है जो है, हम एक हुआ हैं तो फ्यूचर के लिए तयार करएं बेसिकली तो फ्यूचर के लिए उसको इस तरह से इतियार कर सकने कि एम उसमें कॉंफिडेंस पैदा करें हम उसको डिफेंट अक्टिविटीज करवाते हैं ताकि वो किसी के भी आगे प्रेजेंट कर सके अपने आपको सबसे ज़ादा पसंद है मुझे स्टार्ट से बेडमिंटन बहुत पसंद है और बेडमिंटन खेलना बहुत पसंद है आज तक मैं अपने बचों के साथ और कभी अपने कोलीक्स के साथ बहुत शौक से खेलती है मैं अपने बच्पन में जब आप स्कूल जाते थे तो कौन सी ऐसी चीज़ें आप ने मिस की जो आपने कहा कि जब आप यहां इस जगह बैट के आप आप प्रिंसिपल आप वो चीजों को इंप्लिमेंट करती हैं अब कहती हैं कि उस टाइम पे मैंने यह चीज़ें मिस कर दी लेकिन अब जो बच्चे हैं उनको यह चीज़ें पता होनी चाहिए वैसी कौन सी इंप्लिमेंटेशन है उसमें यह है कि बच्चों के लिए तो खेर वक्त के साथ सथ बहुत तब्दीली आ चुकी है जब हमारा प बच्चों को देखके पकड़के काफी कुछ यह वो लर्न करते हैं उस टाइम यह चीज़ें नहीं थी लेकिन अब हमनारी कोशिश है कि हम वो सारी चीज़ें प्रवाइड करें बच्चों को मल्टी मीडिया थोड़ा सा एड हमने कर दिया अपनी स्टाडी पे परी रिसोर् सदूर्श और भाइस चिज़ें जो हम यह उस करते हमाँ मैं सोच्छल मेडिया का रोल देखती है आपके बच्चे जो मॉबा अमारी जदीर टेक्नॉली एभ वो क्या रोल प्ले करते हैं रहता बच्चों की लाइश में इक स्टुडंट के लाईफ में जो उसका क्या रोल बच्चे को तो कुछ नहीं पता है ना उसके पूरी दुनिया है तो यह चीज आप क्या देखती हैं कि अगर मैं यह देखू है बच्चे के दो असपेक्ट होते हैं तो पॉस्टिव असपेक्ट भी होते हैं तो इस तरह से यह है कि अगर आप सोशल मीडिया को देखा जाए तो बच्चों की लर्निंग भी बहुत ज्याद है उसमें काफी नहीं चीजेशें हैं जो बच्चा डिफरेंट रिसर्चे से सीख बच्चे को बच्चे को हैं उनकी पढ़ाई में उनकी असाइनमेंट कंप्लीट करने में तो पॉस्टिव तरीके से तो यह है अगर नागटिव तो उसके लिए पेरेंट्स को लिए सजेशन है कि वो बच्चों का चेक अन्बालनस रखें कि वो तीचर्स अगर स्कूल में अगर आप बच्चों की सूपर वियन में रखें अगर आप बच्चों की सूपर वियन करते रहेंगे तो कोई भी चीज उनके बुरी नहीं है आपको पता होना चाहिए कि आपका बच्चा सोशल मीडिया किस लिए उस कर रहें तो यह चीज आपके अपने कंट्रोल में है कि आप बच्चों के ऊपर चेक करके तो उनको पॉजटिव तरीके से सोशल मीडिया का यूज करवा है मैं को एक मैसेज जो आप हमारी निशन को देना चाहें वो मैं यही मैसेज देना चाहूंगी बच्चों को और क्योंके मेरा स्कूल से तालुक है तो मेरी हमेशा से यहां बच्चों में बहुत सब्सक्राइब करें और हमें करनी चाहिए क्योंके अभी स्कूल में तो इस तरह से नहीं होता कि इतने बच्चों को प्लैटफॉर्म मिलते हैं बहुत अप लेवल के लेकिन जब उन्होंने अगे लाइफ में जाना है जब वो प्रफेशनल लाइफ मे बनाएं आप इतना उसको क्रियेटिव बनाएं कि वो एट लीस्ट किसी से कॉन्विडेंट होके बात कर सके और अपना जो है वो मकसद बता सके अपना कोई चीज बता सके घबडाये ना तो हमें स्कूल एजुकेशन के साथ साथ बच्चों को बहुत ज़ता क्रियेटिव औ जो हमारी नेशन के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है हमें बहुत अच्छा लगा उनसे बात करके नाजरीन ये था आज का हमारा रोशन पाकिस्तान इस एट्मोसफेर को देखते हुए इस बच्चों को देखते हुए मैं भी कहीं न कहीं बच्ची बन गई हूँ और आप भी जरूर बैक फ्लेश में गए होंगे तो आज के लिए इतना ही काफी दीजिए अजाज़त अपनी में जबान जूबिया शफीक को अल्ला निक्रबान